इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा Aditya L1 mission सूर्ययान मिशन 2023 से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन की चर्चा करूंगा। और अगर अभी तक आपने चंद्रयान 3 से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो। डेली आपको इसी तरह टॉपिक वाइज करंट अफेयर के टॉपिक देखने को मिलते हैं इस यूट्यूब चैनल पर। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो अब बात करता हूँ aditya L1 mission से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की पहला क्वेश्चन है, aditya L1 mission को कौन लॉन्च कर रहा है, यानी कि कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी है वो लॉन्च कर रही है। आपके पास ऑप्शन है जाक्सा, नासा, ISRO, CNSA। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा aditya L1 mission को भारत की अंतरिक्ष कंपनी ISRO है वो लॉन्च कर रही है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा C. Next question, Aditya L1 mission को कब लॉन्च किया जाएगा? आपके पास ऑप्शन है 5 सितंबर 2023, 2 सितंबर 2023, 10 सितंबर 2023, 16 सितंबर 2023। तो aditya L1 mission को लॉन्च किया जाएगा 2 सितंबर 2023 को। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि आज ही के दिन में आपका आदित्य 1 मिशन को लॉन्च किया जाएगा। Next question, Aditya L1 mission ISRO का कौन सा सूर्य मिशन है? जैसे चंद्र मिशन आपका तीसरा था, इस बार चंद्रयान 3 इसलिए नाम दिया गया क्योंकि उससे पहले चंद्रयान 2 और चंद्रयान फर्स्ट भी सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया था। लेकिन aditya L1 mission है ये ISRO का कौन सा सूर्य मिशन है? आपके पास ऑप्शन है दूसरा, पहला, तीसरा, चौथा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा aditya L1 mission है ये ISRO का पहला सूर्य मिशन है। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा B. Next question, Aditya L1 mission को कौन से अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया जाएगा? आपके पास ऑप्शन है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र Sriharikota, अंतरिक्ष उपयोग केंद्र अहमदाबाद या तरल प्रणोदन प्रणाली केंद्र तिरुवनंतपुरम। तो aditya L1 mission है इसे आपके Sriharikota में स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया जाएगा। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। Next question, Aditya L1 mission में कितनी पेलोड्स लगी हुई है? 7, 5, 3 या 4? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा aditya L1 mission में टोटल 7 पेलोड्स लगी है। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब 7 पेलोड्स लगी है लगी हुई है, जिनमें से 4 पेलोड्स है वो तो सूर्य की निगरानी करेंगे और बचे 3 पेलोड हैं वो L1 पर कणों और क्षेत्रों का इन सिटू अध्ययन करेंगे। तो इस तरह से टोटल कितनी पेलोड्स है? 7 पेलोड्स लगी हुई है। Next question, aditya L1 mission को किस रॉकेट से लॉन्च किया जाएगा? उससे पहले आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि चंद्रयान 3 मिशन को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया। आपके पास ऑप्शन है PSLV C बारह, PSLV C पचपन, PSLV C सत्तावन, PSLV C zero eight. तो aditya L1 mission है, इसे आपके PSLV C सत्तावन रॉकेट से लॉन्च किया गया। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, Aditya L1 mission को अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने में कितना समय लगेगा? 80 दिन, 120 दिन, 60 दिन, 30 दिन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा aditya L1 mission को अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने में 120 दिन लगेंगे, यानी कि लगभग आपके 4 मंथ लगेंगे इसे अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचने में। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत से पहले कितने देश सूर्य का अध्ययन कर चुके हैं? 2, 3, 7 या 4? तो भारत से पहले 4 देश सूर्य का अध्ययन कर चुके हैं। वो 4 देश कौन से? अमेरिका, जापान, यूरोप और चीन। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा D. Next question, Aditya L1 mission किस प्रकार का है? सौर अनुसंधान, चंद्र अनुसंधान, मंगल अनुसंधान, इनमें से कोई नहीं। तो Aditya L1 mission के तौर पर सूर्य का अध्ययन किया जाएगा, तो यह आपका सौर अनुसंधान मिशन है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Next question, Aditya L1 mission 7 वैज्ञानिक उपकरणों को ले जाएंगे। वो 7 वैज्ञानिक उपकरण कौन-कौन से हैं और उनका काम क्या-क्या है उसके बारे में चर्चा करूंगा। तो सबसे पहले आपका आता है सोलर कोरोनल इमेजर। इसका काम क्या होगा? यह उपकरण सूर्य के कोरोना को चरम पराबैंगनी प्रकाश में छवि देगा। उसके बाद आपका आता है सोलर एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर। इसका काम होगा यह उपकरण सूर्य के एक्सरे स्पेक्ट्रम को मापेगा। उसके बाद आता है सोलर विंड प्लाज्मा विश्लेषक। इसका काम होगा ये उपकरण सौर हवा के प्लाज्मा को मापेगा। उसके बाद आता है मैग्नेटोमीटर। मैग्नेटोमीटर का काम होगा कि यह उपकरण सूर्य के चुंबकीय क्षेत्र को मापेगा। उसके बाद आता है सोलर पार्टिकल मॉनिटर। तो सोलर पार्टिकल मॉनिटर का काम होगा यह उपकरण सौर ऊर्जा कणों को मापेगा। उसके बाद इन सिटू सोलर स्पेक्ट्रोमीटर। इसका काम होगा सौर हवा के प्लाज्मा और ऊर्जा कणों को इन सिटू मापेगा। तो ये 7 वैज्ञानिक उपकरण इसके साथ जाएंगे और इनका क्या काम है वो भी आपको बता दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, Aditya L1 mission का उद्देश्य क्या है, इसको लॉन्च करने के बाद ये ऊपर जाकर क्या कार्य करेगा उसके बारे में बताया गया। आपके पास ऑप्शन है अंतरिक्ष में मौसम की गतिशीलता देखने के लिए, सूर्य के तापमान का अध्ययन करने के लिए, पराबैंगनी किरणों के धरती खासकर ओजोन परत पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन किया जा सकेगा, या उपयोग सभी। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उपयोग सभी। ये सभी का अध्ययन करने के लिए Aditya L1 mission को लॉन्च किया जा रहा है। Next question, Aditya L1 mission धरती से करीब कितने किलोमीटर की दूरी तय करके sun earth Lagrangian point L one तक जाएगा? यानी L1 पॉइंट कहते हैं, इस एल का मतलब हुआ लैग्रेंजियन पॉइंट। तो आपके पास ऑप्शन है दो लाख, पंद्रह लाख, दस लाख, पाँच लाख। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा Aditya L1 mission धरती से करीब लगभग पंद्रह लाख किलोमीटर की दूरी तय करके sun earth Lagrangian point L one तक जाएगा। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। Next question, Aditya L1 satellite का वजन कितना है? दो सौ के जी, आठ सौ के जी, साढ़े सात सौ के जी, चार सौ के जी। तो Aditya L1 satellite है, इसका वजन लगभग चार सौ के जी है। आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा D. Next question, Aditya L1 mission को बनाने में कितना खर्चा आया है? सौ करोड़, ढाई सौ करोड़, चार सौ करोड़, साढ़े छः सौ करोड़। तो Aditya L1 mission को बनाने में लगभग चार सौ करोड़, एग्जैक्ट देखें तो आपके तीन सौ अठहत्तर करोड़ के आसपास का खर्चा आया है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी और सूर्य के बीच में कितने लैग्रेंज बिंदु हैं? लैग्रेंज बिंदु जिसे शॉर्ट में एल कहा जाता है, एल पॉइंट कहा जाता है, तो वो पृथ्वी और सूर्य के बीच में कितने पॉइंट है? पाँच, दो, चार, तीन। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी और सूर्य के बीच में टोटल लैग्रेंज बिंदु है वो पाँच है। कितने हैं? पाँच है। तो ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिन्हें L one, L two, L three, L four और एल फाइव के नाम से जाना जाता है। अब आप ही देख लीजिए, Aditya L1 नाम दिया गया हुआ है, इसका मतलब आदित्य जो मिसाइल है वो आपके लैग्रेंज बिंदु वन पर जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में ISRO के अध्यक्ष कौन है? सतीश रेड्डी, के शिवन, समित शर्मा, एस सोमनाथ। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वर्तमान में ISRO के अध्यक्ष है एस सोमनाथ। करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। और आपको पता होना चाहिए ये भी कि चंद्रयान जो तीन मिशन लॉन्च किए गए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड, उस टाइम ISRO के अध्यक्ष कौन कौन थे, तो आपको याद दिला देता हूँ। चंद्रयान थ्री जो हाल ही में चौदह जुलाई को लॉन्च किया गया था, तब आपके ISRO के अध्यक्ष एस सोमनाथ थे। जब चंद्रयान टू लॉन्च किया गया था तब आपके थे के शिवान, और जब चंद्रयान फर्स्ट लॉन्च किया गया था तब आपके ISRO के अध्यक्ष थे माधवन नायर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ISRO का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आपके पास ऑप्शन है पुणे, जयपुर, बेंगलुरु, लखनऊ। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ISRO का मुख्यालय आपके बेंगलुरु में स्थित है। सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है कि ISRO की स्थापना कब की गई? आपके पास ऑप्शन है 11 मई 1980, 21 जनवरी 1950, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर, 13 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर। तो ISRO की स्थापना है वो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को की गई थी। कब की गई थी? 15 अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर में। तो ये थे आज के आपके Aditya L1 mission से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो।